नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। हमारा देश कहने को तो धर्मनिरपेक्ष है, लेकिन जरा जरा सी बात पर हमारा समाज मजहब के रंगों में बढ़ जाता है। दरअसल ऐसा ही वाकया बीते दिनों झारखंड के जमशेदपुर में दो फल की दुकानों पर उस वक्त देखने को मिला जब विश्व हिंदू परिषद अनुमोदित हिंदू फल की दुकान लिखने को लेकर सोशल मीडिया पर हंगामा मच गया। आपको बताते चलें कि कुछ ट्विटर यूजर्स ने तो इन फलों की दुकान की तस्वीरों को झारखंड पुलिस को टैग करके उचित कार्रवाई करने की मांग कर डाली थी। वहीं इसके बाद जमशेदपुर पुलिस की ओर से इस मामले का तत्काल संज्ञान भी लिया गया और संबंधित फूल दुकानों से पोस्टर हटवा दिए गए। वहीं जब पोस्टर हटवाने थाना प्रभारी रंजीत कुमार कदमा बाजार में फूल दुकान पर पहुंचे तो दुकानदार उनसे उलझ गए। वहीं हंगामे की सूचना मिलते ही विश्व हिंदू परिषद कदमा मंडल के अध्यक्ष दीपक विश्वास अपने समर्थकों के साथ वहां पहुंचे। उन्होंने भी पुलिस द्वारा पोस्टर हटाने का विरोध किया। इस दौरान थाना प्रभारी और विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं के बीच नोकझोंक भी हुई। बाद में थाना प्रभारी वहां से चले गए और पुलिस ने ट्वीट कर बताया कि संबंधित दुकानदारों के विरुद्ध निरोधात्मक कार्रवाई तक करने की बात की गई। यानी जिस तरह से इस मामले ने तूल पकड़ा, उसको लेकर भी सोशल मीडिया पर तमाम तरह की प्रतिक्रियाओं की बाढ़ आ गई। कई यूजर्स ने इस बात पर सवाल उठाए कि हिंदू फल की दुकान लिखने में गलत क्या है और पुलिस ने किस कानून के तहत कार्रवाई की है। इन लोगों का सवाल था कि क्या यही कदम हलाल अथवा मुस्लिम होटल लिखे हुए होटल, रेस्टोरेंट और दुकानों के खिलाफ उठाया जाएगा। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री raghubar das ने भी इस घटना की निंदा करते हुए कहा कि फल विक्रेताओं के साथ किया गया पुलिस का व्यवहार निंदनीय है। उन्होंने कहा कि आजीविका चला रहे छोटे-छोटे व्यापारियों को तंग करना बंद करें राज्य सरकार। फिलहाल इस तरह के मामलों पर शासन प्रशासन को बहुत सावधानी पूर्वक तरीके से काम करना चाहिए ताकि किसी प्रकार से किसी धर्म को ठेस ना पहुंचे और बिना वजह लोगों के बीच आपस में दूरियां ना पैदा हों। धन्यवाद।